यह मातादी, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ और मातारानी से प्रात्ना करती हूँ कि वो आप सब पर अपने किरपा बनाए रखे और आप सभी सुखी हों, संपन हों और स्वस्थ हों आज जिस टोपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है अक्षयतिर्तिया अक्षयतिर्तिया पर इस बार बेहत सुबसयोग बन रहा है अगर आप कुछ विशेश उपाई करेंगे दान करेंगे तो इससे मा लक्षमी आप पे परसन होंगी आपके कस्टों को हरेंगी आपके घर में धन विर्धी होगी और आप जो ये आपतिजनक और कस्ट पूर्वक समय चल रहा है उसमें भी आपको पोजिटिविटी मिलेगी मेरा आप सभी से अनुरोध है कि सकारात्मक्ता बनाए रखें पोजिटिविटी बनाए रखें अगर आप दड़ संकलपी है तो कोई भी महाम मारी आपका कुछ भी नहीं बिगाड सकती बहुत सारी चीजे है जब तक आपकी सोच पवित्र है आप शुद्धता के साथ हैं आपका मनोबल कमजोर नहीं है तो आप इस महामारी से जीत जाएंगे मैंने भी ऐसा ही किया है मुझे भी हो गया था करोना लेकिन सर्फ आप जो मानसिक पावर है आपकी जो मनोदिशा है वो अगर आप दड़ विस्वासी है इश्वर में तो कोई भी महामारी आपका कुछ भी नहीं बिगाड पाएगी इसके साथ ही अच्छे से सारे इंस्ट्रक्शन आप फोलो करें अपने घर में रहें और इश्वर को याद करते चलिए अब जानते हैं अक्षय तिर्तिया के बारे में अक्षय तिर्तिया हर साल बैसाक मास के शुकल पक्ष की तिर्तिया को मनाई जाती है और इस तोहार को धन विर्धी और सुख विर्धी से जोड़ कर देखा जाता है माननता है कि पूरे साल का यह सबसे शुब मूरत होता है माननता है कि इस दिन बिना पंचांग देखे या फिर कोई शुब मूरत निकलवाए बिना कोई भी सुब कारिय किया जा सकता है वहीं जब अक्षय तिर्तिया पर कोई शुब सयोग हो तो इसका महत्तव और अधिक पड़ जाता है इस बार भी ऐसा ही कुछ होने जा रहा है इस बार अक्षय तिर्तिया बेहत सुब सयोग से होने की वज़े से अगर इस दिन धन विर्धी के लिए कुछ उपाय आजमाए जाए तो हमें अवश्य ही अक्षय फल की प्राप्ति होती है आईए जानते हैं कि कौन से हैं ये सुब योग और क्या है उपाय जोतिश्य गण्ना के अनुसार इस बार अक्षय तिर्तिया बेहत सुब योग में मनाई जाएगे इस दिन स्वार्थिद्धि योग एवं मानस योग बन रही है जो की बेहत सुब योग माने जाते है मान्यता है कि इस योग में मा लक्ष्मी की पूजा करने से या फिर दान पुन्य करने से इस दिन विवाग, गरै परवेश, भूमी पूजन और नया वपपार आरम करने के कारिये बिना कोई मुहरत निकलवाए संपन किये जा सकते हैं इसके अलावा मा लक्ष्मी को समर्पित यहत्योहार शुकरवार को मनाया जा रहा है शुकरवार के दिन भी मा लक्ष्मी का पूजन और उनकी पूजा करने से आपको विशेस फल प्राप्त होता है इस दिन सच्चे मन से मालक्षमी का समरण करने से आपको अक्षय फल की प्राप्ति होती है कोडियों का उपाई धन प्राप्ति का उपाई करने के लिए अक्षय तिर्तिया के आवसर बेहत खास माने जाते हैं इसके लिए मैं आपको बता रही हूँ कि सफेद कोडियों का एक बेहत सरल उपाए अक्षयतिर्तिया के दिन 11 कोडिया लेकर उसी लाल कपडे में बांध कर पूजा के स्थान में रखे और अगले दिन सुबह स्नान करने के बाद पूजा करके ये कोडिया अपने धन के स्थान पर रख ले ऐसा करने से आपके घर में पैसा रुकने लगेगा और मा लक्षमी भी आप पर परसन होगी इस उपाय को करने से आपके जीवन में यश कीरती और मान समान प्राप्त होगा यदि जैसा कि आप सभी जानते हैं अभी लोक डाउन चल रहा है और आपको सफेद कोडिया उपलब नहीं है तो मेरे जो पुराने विवर हैं उन सब को पता है कि दिवाली पर भी हम अपने घर में कोडिया रखते हैं आप उन ही कोडियों को फिर से एनरजाइज कर लीजिए उन में फिर से शक्ती उत्पन हो जाएगी क्योंकि काफी लंबे समय तक अगर कोई चीज रहती है तो दिरे दिरे उसकी उज़ा कम होने लगती है तो आप उन ही कोडियों को फिर से यूज कर सकते हैं अक्षय तिर्तिया पर अगला उपाए है हमारा नारियल का उपाए मा लक्षमी को नारियल सब से प्रियमाना जाता है और अक्षय तिर्तिया के दिन नारियल का उपाए करने से हमारे घर में धन का अगमन होता है आपको करना यह है कि अक्षय तिर्तिया के दिन मा लक्षमी के समक्ष एक आक्षी नारियल लाकर स्थापित करें अगर एकाक्षी नारियल संभव नहीं है क्योंकि ये बहुती कम पाया जाता है तो आप सामान्य नारियल भी स्थापित कर सकते हैं ऐसा करने से मालक्ष में आप पर परसन होंगी आपको मन चाहे परिनाम देंगी इस तोटके को आजमाने से आपके घर में कभी भी धन दान्य क कमी नहीं होगी अगला उपाय है उनके लिए जिनकी शादी में बाधा आ रही है तो बहुत सारे ऐसे जवान युवा यूवती हैं जिनको शादी में प्रोब्लम आ रही है उनका विवा नहीं हो रहा है तो उनके सिगर विवा के लिए ये उपाय उनको करना है यह उपाय माताओं पिताओं के लिए है जो अपनी संतान के विवा को लेकर परेशान रहते हैं इस दिन आपके आसपास जो विवा हो रहे हो वहां जाकर कन्या को दान सवरूप कुछ जरूर दे ऐसा करने से आपके बच्चे के विवा में हो रही देरी खतम हो जाती है ऐसा करने से आपके अपने भी कष्ट दूर हो जाते है और मालक्ष्मी परसन होती है। अगर आप चाहें तो वेजनती की माला भी उफार सवरूप उनको दे सकते हैं। जो युगल प्रेम विवा करना चाहते हैं, वो वेजनती के मोतियों से बनी कोई भी चीज नए विवाही जूडे को गिफ्ट कर सकते हैं चलिए अगला उपाय देखते हैं पित्रों की किरपा के लिए भी आप इस दिन उपाय कर सकते हैं अक्षय तिर्तिया के दिन किया गए दान का अक्षय फलप्राप्त होता है इसलिए पित्रों को परसन करने के लिए भी इस दिन आप दान करने के विशेस फल प्राप्त कर सकते हैं अक्षय तिर्तिया के दिन पित्रों के निवित कलश, पंखा, चपल, छाता, ककड़ी और खरबूजा दान करने का विशेस महतो माना जाता है क्योंकि यह सारी चीज़े इसी गर्मी के सीजन में आपको उपलब दोती हैं आसानी से इसलिए जो सीजन की चीज़ें आपको वही दान करनी चाहिए इस दिन किसी भी जुरूत मन सादू संत को फल, शकर और घी का दान करने से खास फल प्राप्त होता है इस टोटके को करने से भगवान विश्णू के साथ ही मा लक्षमी भी परसन होती है और जैसा कि आप जानते हैं कि इतनी विपरिस्थितिया है चारों तरफ इतनी प्रोब्लम चल रही है तो उसके चलते आप किसी भी जरूत मन को दान कर सकते हैं जैसा आपका सामर्थ है अगर आपको खरबू जा ककड़ी वगेरा अवलेबल नहीं है तो आप आटा चावल जो भी आपके घर में है जो भी आपकी शर्दा है वो किसी जरूत मन को अपने पितरों को याद करके अवश्य ही दान करें इसके साथ ही अपने घर में अवश्य ही गूगल लोबान की दूनी से हमारा जो वातावरण है वो सकारात्मक होता है और नेगेटिव एनरजी उसे हटती है इससे आप अपने घर को वाइरस से भी बचा सकते हैं तो उस दूनी वाली वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अपना ध्यान रखे इश्वर में आस् है माता दी